चलिए अब सीधा आपको पानिपत लेकर चलते हैं जहां छट पर कारेकरम में मुख्यमंत्री शामिल हुए क्या कुछ कह रहे हैं सुनिके अंदर इस छट पूजा के कारेकरम भाग ले रही हैं जहां तक हरियना का बात है तीन सो स्थानों पर ये कारेकरम और इस समय लगबग पांच लाख परिवार इसमें समलित हुए हैं एक बहुत बड़ा विशाली ये कारेकरम है इस अफसर पर हमारे बीच में हमारे मनोज भाई अपने सांसर जो हैं इन्हों ने जो हमको आशिरवात दिया जो हमारा मार दशन किया मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद हूँ आभारी हूँ मित्रो भाई वेनो आज के इस अफसर के उपर जैसा बाकी स्थानों पर ये कारकम हो रहे हैं बहुत सी सुविधाएं उन स्थानों पर लोगों की और से मांगी जाती हैं ये अफसर एक और बात याद कराने का बिद्धाबी है कि ये त्हूर हमारे यास से 30 किलो मेटर दूर करनाल में बहुत धूम धाम से मनाआ जाता है क्योक Dollar में सूरिये देवता की पूजा करते हैं चटी महिया की पूजा करते pleasing पहले और सबसे पहले सूरिये भगवाण की पूजा ऐसा कहा जाता है महारत काल के अ कानविर करंएं, उन्होंने सबसे पहली पूजा करुनाल के स्थान पर सूरिय देवता की की थी, जहां आज सूरिय ओमंदिर बना हुआ है. बहुत हम स्वभागशाली हैं कि हमारे हाँ करुनाल से ये कारीकम शूरु हुआ और आज इस सारे देश वर में दुनिया वर में इस कारेकम को मनाया जाता है तो मैं तो आप से यह कहूंगा कि जैसे हमने करनाल में ऐसे उत्सों के लिए बहुत सी विवस्ताइं की हैं साफ पानी को आना चाहिए उसके लिए घाट बनने चाहिए तो यहां के हमारे बंदों ने भी हम को यह कहा था कि यहां के घाट की विवस्ता मर्या नहीं है तो मैं उसके नाते से आप को यह बताना चाहता हूँ कि अभी तक जो घाट है बहुत कच्छे घाट है नहरों के उपर यहां दो नहरें चलती हैं उन नहरों के उपर एक आहूलाणा डिस्टिब्यूटरी जो NFL के पीछे जो 700 फुट लंबा जो घाट है उस पर निर्मान करने की मांग आई है तो सबसे पहले तो मैं आपकी जानकारी के लिए मता रहा हूं कि इस जमीन को हमने घाट के लिए उपलब्द करा दिया है और ये घ घाट जो है बनाया जाएगा दो क्रोड रुपया इसको पर खर्च आएगा तो इस घाट की मंजूरी में देता हूँ इसी परकार से मित्रो इसी नाते से एक दूसरी बांग जो है असंद रोड पर फर्मल चैनल वहां भी 300 फिट घाट के निर्मान की ये एक आउशक्ता बताई गई है डिपार्टमन ने उसको भी फीजिवल कर दिया है एक क्रोड रुपया लगा करके उस घाट की मंजूरी मे मैं देता हूँ इसी परकार से बाबर पुर पुल जो है वो मुखे ड्रेन नमर दो वहां भी एक घाट बनाया जा सकता है 300 फुट के घाट के निर्मान के लिए 2 क्रोड रुपय की मंजूरी उस घाट की भी मैं देता हूँ बायों बैनो एक बात और मेरे सामने रखे गई थ की कि दोनों नहरों के बीच में एक जमीन है गाओं की और वो जो गाओं है हमारा महराना उस गाओं की महराना की पंचायत से बात की है अभी उन्हों ने सहमती नहीं दी है میں उनसे अग्रे करूँगा कि उस पांच एकड़ का अगर वो सहमती देदे बदले में हम उनको मंदर का निर्मान हो सके वो भूमी का एक टुकडा छोटा आपको जुरूर लेके दिया जायेगा और जब जमीन का प्रवंद हो जायेगा तो प्रार्म में पहले एक प्रकार से पहले चरण में पहली किष्ट के रूप में आज ही मैं जमीन लेने के बाद 21 लाख रुपया उस मंदिर को बनाने के लिए भी मंजूर करता हूँ बाई बेनो यहां आपको पता है कि बहुत से ऐसी कलोनिज हैं जो कलोनिया अभी विक्सित पूरी तरह से नहीं है वो नियमित भी नहीं थी हमने पिछले साल वर में लगबग एक जार कलोनियों को नियमित किया है और उस एक जार नियमित कलोनियों के लिए बहुत सा पैसा उसके विकास के लिए हमने रिजर्व किया है और एक जार पूरे हरियना की है जो हरियना की है तो पानी में जो जो कलोनी हमारी विक्षितो ही है उसमें विकास कारे होगा एक जार कलोनी के लिए दो हजार क्रोड रुपया हमने रिजर्व किया है हर कलोनी में उसके काम आपके क उनके मन में एक समय दन शीलता है मैलाओं के विकास के नाते उनको किस परकार से सहभागी ज़दा ज़दा बनाया जाए तो उस रूप में मैं आपको याद कराना चाहता हूँ पारलेमेंट में हमारे दो-दो सांस दिया हैं इनका भी धन्यवाद करता हूँ इन्हों अभी एक आरक्षन का दिल पास किया है कि आने वाले समय में जो हमारे चुना होंगे विदान सवा लोकसवा में उसमें मैलाओं के लिए 33% रिजरुवेशन ये पारलेमेंट ने एक परकार से बिल पास कर दिया है हालाएक हमने पंचाहतों में पहले से ही अर्याना में पचास परसंट का परतिने तो दे रखा है लेकिन सारे देश बर की बास देशोचे तो 33% का अरक्षन भी ये पहली बार मिला है तो निश्ची दूरुप से आगे मैलाओं की भागेदारी इसमें मिलेगी हमारे जो गरीब परिवार हैं शर्मिक परिवार हैं अर्याना ने बहुत सी योजना के अंतरकत हर बेटी की शादी पर जाता है पचास जार प्या उनकी शादी के प्रवंद के लिए वो अलग से जाता है एक लाख एक जार रप्या हर बेटी की शादी पर हूं को देते हैं उनके सम्मान के नाते एक राशी ये राशी क्यावन सुरुपया वार राशी ऐसी जो जो श्रमिक हैं श्रमिक मैलाओं की प्रसूती के उपर तीन जार रुपय महिना छे महिने तक बलके छे जार एक साल तक ये छटीस जार रुपया उन बहनों को भी ये दिया जाता है हमने बहुत सी ऐसी योजनाएं बनाई हैं कि हजो हमरे ऐसे गरीब परिवार हैं ऐसे श्रमिक परिवार हैं ऐसे जो लोग जिनको आर्थिक साहता अथो अन्य साहता की जरूरत है बहुत सी दर्जनों हमारी योजनाएं हैं उन योजनाओं का लाव निश्रूप से आप उठा रहे होंगे फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई हम अच्छे सुझाओ है और भी जो सुझाओं आपको लगते हों दिने हैं कि हमारे श्रमिकों के लिए उपयोगी रहेंगे क्योंकि पानिपत शेयर का जो श्रमिक है ये पानीपत शहर में चाहे हो हर्याना का है अत्वा बाहर से कहीं से आया है हमारी आर्थिक सिती में हमारे अध्योगी क्विकास में बहुत बड़ी भूमिकायक निभारा है ये पानीपत हमारा टेक्स्टाइल का हब है इस पानीपत के इस हब में आप लोगों का बहुत ब़ा़ योगदान है हर्याना में कृशी खशेत्र में भी जो पुर्वांचल के लोग आकर के मेहनत करते हैं उसका हमारे कृशी को भी बहुत बड़ा उप्योग है और तो और भवण निर्मान में में हम देखते हैं जो हमारे मजदूर और उसके खास करके उसमें, जब मैं देखता हूँ हमारी बहने माताएं, वो पुर्शों से भी ज्यादा ताक्द लगा करें, मेहनत करके काम करती हैं, मैं उनकी सरहना करता हूँ, कि इस हर्याना के विकास में, आप लोग का जो योगदान है, उसको भूला जार से उपर यहारी बहने माता हैं, हमारे भाई भी यहां खड़े हैं, उनको इस हवसे पर बहुत बहुत अपनी और से, अर्याना सरकार की और से, बदाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ, अभिनन दन करता हूँ, और मरे मनोज तिवारी जी का भी, मैं हार्दिक सम्बोधन चट मापर के मौके पर पानिपत में बड़ा कारेकरम आयोजित किया गया है जहां पर मुख्यमंत्री शामिल हुए दो करोड से तयार होगा तलाब एक हजार कॉलिनियों को नियमित किया ये भी कहा मुख्यमंत्री ने कॉलिनियों में तेजी से विकास कारे हो रहे ह बेटी की शादी के लिए क्यावन हजार रुपै सिलाई मशीन के लिए साड़े तीन हजार रुपै हरियाना में तीन सो जगाओं पर चट पर उपर कारेकरम आयोजित किया गया है तमाम बाते मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अपने संबोधन में की है और किस परकार से घाटो पर विशेश तैयारियां सजावट यहां की गई है चट पर के मौके पर इसका भी जिक्र माफ किजे का मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अपने संबोधन में यहां पर किया है मंच से आपको बता दें इस वाद की बड़ी खबर ब्रेकिंग नियूज मुख्यमंत्री मनोहर ला क्या है